जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul Tech Bazaar में। दोस्तों मेरे हाथ में Realme C25 and surprisingly यहाँ पे Realme C25 में Android 12 Realme UI 3.0 का अपडेट आ चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हो C.01 का अपडेट है एंड 3.61 GB का ये स्क्रीनशॉट है। दोस्तों झूठ नहीं बोलूँगा आपसे, यहाँ पे स्क्रीनशॉट ही है, बट ये जो मोबाइल है C25 ही है। यहाँ पे कोई मैं फेक वीडियो नहीं बना रहा हूँ। अपडेट मैंने यहाँ पे कर लिया है, फुल रिव्यू वीडियो यहाँ पे आपके लिए लेके आ गया हूँ। सारी कुछ जानकारी Antutu Benchmark Score आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी ऐसे वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत से आ जाए। चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। तो About Section में दोस्तों आपको मैं ले जाता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हो जो मॉडल नंबर है 3193 जो कि Realme C25 का ही है। यहाँ पे फर्स्ट ट्रायल जो है कल मिल गया था C.01 का। यहाँ पे मैंने अपडेट कर लिया है 3.61 GB का। ये अपडेट थोड़ा सा दूसरे अपडेट से हम देखें फोर फोर जी बी के अपडेट्स मिल रहे थे, ये छोटा इसलिए क्योंकि यहाँ पे जो डिवाइस है बजट सेगमेंट की डिवाइस है, इस इस डिवाइस में कुछ फीचर की कटौती भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। तो इस तरह के यहाँ पे बहुत सारे फीचर्स जो हैं Realme UI 3.0 के प्रोवाइड किए गए हैं। अपडेट चेंज लॉग में अगर आप ध्यान से देखोगे परफॉर्मेंस में तो यहाँ पे आप देख सकते हो एड्स क्विक लॉन्च वाला जो फीचर है ऐड कर दिया गया है, बट ये फीचर दोस्तों इन डिस्प्ले मोबाइल में ही दिया गया है, जैसे Realme 8 में अभी अपडेट में मिला है। तो यहाँ पे मिस्टेकनली यहाँ पे जो है Realme ने इसे ऐड कर दिया है और ये फीचर जो है Realme C25 में नहीं मिला है। सबसे पहले दोस्तों Antutu Benchmark Score देख लेते हैं कि अपडेट के बाद Antutu Benchmark Score क्या आता है। वैसे अपडेट के पहले जो Antutu Benchmark Score था वो आप देख सकते हो 1,98,000 के आसपास था। चलिए फटाफट से देख लेते हैं रियल Antutu Benchmark Score क्या आता है। भाई ये Antutu Benchmark Score fake नहीं है, इसका प्रूफ ये है कि मैं आपको रनिंग Antutu Benchmark Score दिखाता हूँ ऑलवेज, कोई स्क्रीनशॉट नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हो जो Antutu Benchmark Score निकल के आया है वो 1,88,000 के आसपास आया है। पहले जो Antutu Benchmark Score था 1,98,000 के आसपास था, तो यहाँ पे 10,000 जो है डिक्रीज हो जाता है अपडेट के बाद। अब यहाँ पे Beta update है तो हो सकता है कि अपडेट के बाद और भी अपडेट मिले जिससे कि परफॉर्मेंस यहाँ पे इंक्रीज हो जाए। हर बार मैं बैक इसीलिए दिखाता हूँ क्योंकि यहाँ पे फेक मोबाइल नहीं, आप देख सकते हो C25 ही है। एंड सबसे बड़ा चेंजेस अपडेट के बाद आपको मिलेगा यहाँ पे Notification Panel. तो Notification Panel जो है Realme 2.0 से बहुत ही ज़्यादा अब हट गया है। यहाँ पे ऊपर की तरफ आप देख सकते हो मीडिया आउटपुट का ऑप्शन अलग से दे दिया गया है। जितने भी ब्लूटूथ के थ्रू मीडिया आउटपुट यहाँ पे जुड़े होंगे यहाँ पे आपको उसकी डिटेल मिल जाएगी, जहाँ की डायरेक्टली आप यहाँ से जो है एक्सेस कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो आइकॉन्स वगैरह हैं वो सेम ही मिलेंगे, जो फीचर्स है सेम ही मिलेंगे, बट यहाँ पे जो पर्सनल हॉटस्पॉट है आप देख सकते हो उसका जो आइकॉन है यहाँ पे चेंज कर दिया गया है। कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पे सिर्फ इसका जो आइकॉन है चेंज कर दिया गया है। स्क्रीनशॉट का यहाँ पे अलग से टैब मिल जाता है जिससे कि आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट का ऑप्शन भी अवेलेबल है, इस तरह से भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। स्क्रीनशॉट का यहाँ पे आप लुकआउट देख सकते हो। इसका जो यूआई थोड़ा सा यहाँ पे चेंज कर दिया गया है। इस तरह से यहाँ पे आप एडिट का ऑप्शन मिल जाएगा एंड।
स्क्रीनशॉट को आप जो है शेप वाइज भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो। स्क्रीनशॉट में एडिट का ऑप्शन में आपको बहुत सारे अदर ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे आई पिलेट्स वगैरह, जिससे आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। बात करते हैं Camera की, तो Camera यूआई यहाँ पे थोड़ा बहुत आपको चेंजेस मिलेगा, उतना ज़्यादा यहाँ पे चेंजेस आपको नहीं मिलेगा। एंड यहाँ पे दोस्तों कोई भी नया फीचर जो है ऐड नहीं किया गया है। फिल्टर्स वगैरह भी आपको सारे के सारे जो है ओल्ड ही मिलते हैं। अगर आप ये समझ रहे हो कि Realme UI 3.0 update के बाद बहुत सारे फीचर्स मिलेंगे तो ऐसा कुछ नहीं है, सेम टू सेम वही फीचर है। इवन दोस्तों यहाँ पे जो एडिट का ऑप्शन है वो भी हटा दिया गया है, बट ऊपर की तरफ आपको ग्रीन डॉट देखने को मिल रहा होगा। इससे यहाँ पे एंड्रॉयड 12 का एक फीचर है, जो भी Camera या फिर माइक्रोफोन एक्सेस कर रहा होगा आप, आप ऐप, उससे आपको पता चल जाएगा ग्रीन डॉट जैसे ही ब्लो होगा। तो सिक्योरिटी के मामले में काफ़ी अच्छा फीचर है। चलिए कुछ फोटो सैम्पल्स भी आपको दिखा देता हूँ कि अपडेट के बाद कैसी फ़ोटो आती है। तो अपडेट के बाद दोस्तों जो फ़ोटो क्वालिटी है मुझे वैसी ही लग रही है, सेम टू सेम। थोड़ी बहुत यहाँ पे आपको जो है फ़ोटो कभी-कभी अच्छी देखने को मिलेगी, या फिर हो सकता है कि बीटा अपडेट है तो आपको क्वालिटी में थोड़ा सा यहाँ पे फ़र्क देखने को मिलेगा। वैसे ये सेल्फी है, सेल्फी भी ठीक ठाक ही यहाँ पे मोबाइल ले लेता है जैसे कि पहले लेता था। बट ये फर्स्ट बीटा अपडेट है, अगर छोटी मोटी प्रॉब्लम आएगी तो वेट करिएगा सेकेंड अपडेट का। अपडेट के बाद स्मार्ट साइड बार आपको अंदर से सेटिंग से इनेबल करना पड़ सकता है। स्मार्ट साइड बार का लुक देख सकते हो आप, यहाँ पे राउंडेबल है एंड थोड़ा सा यहाँ पे चेंजेस लुक आपको देखने को मिलता है, बट फीचर दोस्तों आपको वैसे ही मिलते हैं। And Google dialer and message app, जी हाँ दोस्तों गूगल डायलर अभी भी यहाँ पे अवेलेबल है। तो यहाँ पे रियलमी डायलर, ओप्पो डायलर अभी भी आपको नहीं दिया गया। After Realme UI 3.0 update system icon अगर आप देखोगे तो यहाँ पे थ्री डी लुक आपको देखने को मिलेगा, ये काफ़ी अच्छा लगता है। अदर सिस्टम ऐप के बारे में बात करें तो भाई गेम्स का जो Game Space है उसका नाम अभी गेम्स हो गया है। वन प्लस एंड ओप्पो के डिवाइस में आपको गेम्स ही देखने को मिलेगा। One point two point one five वाला एक लेटेस्ट Game Space मिलता है जिसमें आपको बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं। एक्सप्लोर का ऑप्शन आपको मिलता है जिसमें बहुत सारे गेमिंग भी गेम जो है आप यहीं से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो, उसके बारे में डिटेल्स ले सकते हो। एंड यहाँ पे आपको जो है इस तरह से इसे इनेबल करना पड़ेगा क्योंकि डेटा जो है गेम का अब आपको यहाँ पे शो करेगा। तो इस तरह से यहाँ पे अगर आप टैप करोगे तो सारी की सारी जानकारी आपको मिल जाएगी कि कौन सा गेम आपने कितनी देर खेला है, एडिक्ट तो नहीं हो गए हो। और यहाँ पे स्विच का ऑप्शन भी अवेलेबल है जिससे कि आप ओल्ड टू न्यू में स्विच हो सकते हो। सेटिंग सेक्शन में भी आपको गेम टूल किट्स वगैरह बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, गेम फोकस मोड। चलिए यहाँ पे गेम को मैं प्ले करके देख लेता हूँ। और यहाँ पे दोस्तों जैसे ही मैंने Game Space का टूल किट ऑन किया, आप देख सकते हो काफ़ी बड़ा टूल किट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। मुझे लग रहा था छोटा हो जाएगा क्योंकि अदर Game Space जो है आपको इतना बड़ा लुक नहीं देता है। बट यहाँ पे आपको अच्छी बात यह है कि एडिट का ऑप्शन भी मिल जाता है। कुछ ऐप्स वगैरह आप यहाँ पे एडिट करना चाहते हो शॉर्टकट के रूप में तो यहाँ पे ऐड कर सकते हो। एंड गेम के जो फीचर्स हैं जो उसे भी आप यहाँ पे रीअरेंज कर सकते हो। सिस्टम स्टेटस का ऑप्शन यहाँ पे मिलता है। जैसे ही आप इसे टैप करोगे यहाँ पे जो एफपीएस वगैरह है, सीपीयू जीपीयू डायरेक्टली यहाँ पे शो करेगा कंटिन्यूसली। और ऊपर की तरफ आप देखोगे तो टेम्परेचर वगैरह ऑप्शन मिलेगा। बट दोस्तों जो वॉइस चेंजिंग का ऑप्शन है भाई, इसमें भी आपको मिलता है। अब ये वर्क अच्छे से करता है या नहीं, ये आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर से बताऊंगा। वैसे अगर आप इस Game Space की एपीके चाहते हो तो चैनल पे अवेलेबल है, जाके जरूर से डाउनलोड कर लीजिएगा, अपने मोबाइल में ट्राई करिएगा। अब बात करते हैं Phone Manager, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट ऐप है, 12.6.0 वाला वर्जन है, लेटेस्ट वर्जन है। एंड यहाँ पे दोस्तों clean up antivirus app Indian के अकॉर्डिंग जो कि बैन नहीं है, यहाँ पे आपको मिल जाती है। और जो गेम जो Phone Manager है उसका लुक भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे चेंजेस मिलता है। एंड बहुत सारी यहाँ पे जो अदर फीचर है ऐड कर दिए गए हैं, जैसे बैटरी अगर आप देखो यहीं से एक्सेस वगैरह कर सकते हो। और इसमें यहाँ पे आपको ग्राफ का ऑप्शन भी अब बैटरी में मिल जाता है। इवन दोस्तों आपको टूल्स का ऑप्शन भी Phone Manager के अंदर मिल जाता है, जिसमें जो सेटिंग की जो ऐप्स है जो कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे आपको मिल जाती है। बट गेस्ट मोड वाला ऑप्शन मुझे यहाँ नहीं मिला, सेटिंग में भी नहीं मिला। अगर आपके मोबाइल में गेस्ट मोड वाला ऑप्शन है कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर से बताइएगा। होम स्क्रीन में अगर आप लॉन्ग टैप करोगे तो इस तरह से यहाँ पे जो है ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे। एंड वॉलपेपर आप देखोगे तो स्टॉक वॉलपेपर अगर मैं अदर मोबाइल से यहाँ पे कंपेयर करूँ तो कम है थोड़े। लाइव वॉलपेपर तो आपको ओल्ड ही मिलते हैं, बट स्टॉक वॉलपेपर जो है यहाँ पे आपको कम ही मिलते हैं। थोड़े बहुत स्टॉक वॉलपेपर आपको नए वाले यहाँ पे प्रोवाइड किए गए हैं। एंड इन्वेंटिव वॉलपेपर का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है, जिससे आप किसी भी इमेज या फिर अपनी खुद की पिक्चर से मिलता जुलता जो वॉलपेपर है वो यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। आइकॉन पुल डाउन जेस्चर वाला जो फीचर था, जिस तरह इस तरह से ड्रैग करके आप जो है किसी भी ऐप को वन हैंडेडली ओपन कर सकते हो, ये आइकॉन पुल डाउन जेस्चर वाला फीचर इसमें भी आपको मिलता है। विजेट्स वैसे मैं उतने यूज़ नहीं करता, बट इस तरह से प्लस के आइकॉन में जाके आप यहाँ पे क्लॉक के विजिट्स देख सकते हैं। अगर कुछ नए विजिट्स हैं मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा। और यहाँ पे नीचे की तरफ भी आप देख सकते हो बहुत सारे विजिट्स जो हैं जो आप होम स्क्रीन पे ऐड कर सकते हो। अपडेट के बाद कुछ सिस्टम ऐप जैसे कैलकुलेटर या फिर वेदर ऐप, इसका लुक कुछ इस तरह से देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। Realme UI 2.0 में जो फ्लेक्स ड्रॉप था उसका नाम यहाँ पे आप चेंज करके फ्लेक्सिबल विंडो रख दिया है। यहाँ पे दोस्तों आप मिनी विंडो स्प्लिट विंडो में कन्वर्ट कर सकते हो। मल्टीटास्किंग का लुक भी आप देख सकते हो कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलता है। एंड यहाँ पे अगर आप किसी भी ऐप को सिलेक्ट करते हो ऊपर से आप फ्लोटिंग विंडो के लिए, तो इस तरह से जो है मिनी विंडो में डायरेक्टली कन्वर्ट हो जाता है। इस तरह से अगर आप इसे टैप करते हो तो यहाँ पे जो है विंडो का साइज़ आप रीअरेंज कर स्मॉल विंडो में या फिर इस तरह से ड्रैग करके यहाँ पे शॉर्टकट के रूप में यूज़ कर सकते हो, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल फीचर है। इस तरह से ड्रैग करके आप यहाँ पे इसे रख सकते हो। तो यहाँ पे जो फ्लेक्सिबल विंडो है ये पुराना ही फीचर है, बस नाम यहाँ पे चेंज कर दिया गया है। अब आते हैं दोस्तों पर्सनलाइजेशन वाले सेक्शन में। यहाँ पे आप देख सकते हो जो अब मोस्टली जो फीचर है जो कि जैसे वॉलपेपर चेंज करना है, थीम चेंज करना है, तो यहीं पे आपको एक ही जगह पे मिल जाएगा। ये फीचर ओल्ड ही है बट यहाँ पे इसका यूज़र इंटरफेस चेंज कर, कर दिया गया है। यहाँ पे पर्सनलाइजेशन वाले ऑप्शन में आइकॉन वगैरह आप चेंज कर सकते हो, Notification Panel के जो शेप्स है उसे चेंज कर सकते हो। इवन दोस्तों यहाँ पे जो इसके कलर्स वगैरह है उसे भी चेंज कर सकते हो। कलर्स में आपको बहुत सारे इस बार ऑप्शंस मिल जाते हैं ट्रेंडिंग कलर्स के, जैसे वन टैप करके यहाँ पे आप कलर्स वगैरह चेंज कर सकते हो। पहले ये जो कलर्स थे इतने ज़्यादा ऑप्शंस यहाँ पे आपको नहीं मिल सकते थे। यहाँ पे इवन आप देख सकते हो अपने वॉलपेपर भी अगर आपने लगाया हो तो उससे भी मिलता जुलता कलर पूरे सिस्टम यूआई में चेंज कर सकते हो। कस्टम कलर भी यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हो। वैसे मुझे यहाँ पे पर्सनली जो डिफ़ॉल्ट कलर ही अच्छा लगता है, वैसे इसे ही मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा। फ़ॉन्ट वगैरह के जो ऑप्शन है ओल्ड ही है, जो कि यहाँ पे ज़्यादा फ़ॉन्ट का ऑप्शन नहीं मिलता है। ज़्यादा फ़ॉन्ट अगर आप चाहिए को चाहिए तो आपको थीम स्टोर का यूज़ करना पड़ेगा। Home screen, lock screen section में बाकी सारे ऑप्शन आपको ओल्ड ही मिलते हैं। ग्लांस वाला ऑप्शन का जो वर्जन है उसे चेंज कर दिया गया है। गेमिंग वगैरह यहाँ पे आप कर सकते हैं। अपने इंटरेस्टेड जो चीज़ें हैं उसे यहाँ पे आप जो है ऐड कर सकते हो, म्यूज़िक वगैरह जिसको आपको ज़्यादा इंटरेस्ट है। एंड गेमिंग छोटी मोटी यहाँ पे आप लॉक स्क्रीन के ऊपर ही खेल सकते हो। डार्क मोड का जो ऑप्शन है वो Realme UI 2.0 जैसे ही है। इनहेंस, मीडियम एवं जेंटल वाले जो तीन डार्क मोड मिलते थे वो इसमें एज it is ही आपको मिलते हैं। नोटिफिकेशन स्टेटस बार वाला जो सेक्शन है वहाँ पे आपको एक इम्पोर्टेंट ऑप्शन मिलता है मोर सेटिंग के अंदर। अगर आपके मोबाइल में नोटिफिकेशन जो है डायरेक्टली आप क्लियर कर देते हो और आपको मिस हो जाते हैं तो ये नोटिफिकेशन हिस्ट्री वाला जो ऑप्शन है इसे ऑलवेज ऑन रखिएगा। जो भी नोटिफिकेशन क्लियर हो जाते हैं आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएंगे। प्राइवेसी वाला सेक्शन यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इंप्लीमेंट किया गया है। एंड्रॉयड 12 Realme 3.0 में प्राइवेसी डैशबोर्ड आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। And location, camera and microphone कौन सी ऐप एक्सेस कर रही है, कब एक्सेस कर रही है, सारी जानकारी आप यहाँ से ले सकते हो। सेटिंग में स्पेशल फीचर का एक टैब अलग से ऐड कर दिया गया है, बट यहाँ पे आपको सारे ही फीचर्स जो है ओल्ड ही मिलते हैं, कोई भी स्पेशल फीचर नहीं है, बस नाम यहाँ पे ऐड कर दिया गया है। एंड लास्टली Realme लैब के अंदर भी जो फीचर मिलते हैं आपको ओल्ड वाले ही मिलते हैं। Beta update है, Bugs भी यहाँ पे मिलेंगे। तो भाई यहाँ पे जो अगर आप टॉर्च को यहाँ से ऑन करते हो और अगर आप मोबाइल को ऑफ कर देते हो तो पावर बटन डबल टैप करने के बाद जो फ्लैश लाइट है वो ऑफ हो जाती थी, बट यहाँ पे आप देख सकते हो डबल टैप करने के बाद भी ये ऑफ नहीं होती है। एंड स्क्रीन पे आपको एक मैसेज देखने को मिलता है, मीन्स यहाँ पे आप जो हार्डवेयर के थ्रू इसे ऑफ नहीं कर सकते, सॉफ्टवेयर के थ्रू ही इसे ऑफ करना पड़ेगा। मे बी अपडेट के बाद ये क्लियर हो जाएगा। एंड कैमरे में आपको जो मैंने बताया था सैम्पल्स, कुछ सैम्पल्स आपको अच्छे देखने को मिल सकते हैं, कुछ में आपको छोटे मोटे Bugs Camera के यूज़ करते समय या फिर वीडियोग्राफी करते समय मिल सकते हैं। गेमिंग में भी आपको थोड़ा बहुत लैग मिल सकता है क्योंकि Beta update है, ओटी अपडेट के थ्रू धीरे धीरे स्टेबल अपडेट तक ये ठीक हो जाएगा।
दोस्तों Realme Oppo से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट के लिए मेरे टेलीग्राम चैनल के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। दो टेलीग्राम चैनल है, Atul tech Bazaar and Realme system app update group, जो कि सबसे बड़ा ग्लोबल ग्रुप है। इसे जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा, लेटेस्ट अपडेट आपको मिलते रहेंगे। तो ये था दोस्तों Realme C25 का एक रियल रिव्यू एंड इस तरह के और भी वीडियोस के लिए या फिर Realme C20 से रिगार्डिंग और भी अपडेट के लिए, Bugs के लिए आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, मिलते हैं फिलहाल नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बोलते रहिए वंदे मातरम।